Hello everyone, welcome to the channel Go to Success. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Dsssb PRT post code 16/17 और 1/18 के जो Preference letter आ रहे हैं और आपके द्वारा भेजे जा रहे हैं, उससे जुड़ी हुई कुछ मुख्य बातें जिसको जानना आ, बहुत ज़रूरी है। आ, कई क्वेश्चंस आपके मन में हैं, कुछ सही जवाब मिल पा रहे हैं कहीं से और कहीं से नहीं मिल पा रहे हैं, है ना। सबसे पहले सवाल उठता है कि वो भरना कैसे है। इस पर वीडियो मैं बना चुकी हूँ और भी कई यूट्यूबर्स हैं जो बिल्कुल सही सूचना उन्होंने अपने चैनल के माध्यम से दी है। और दूसरी बात कि एड्रेस क्या सेंड करना है, किस एड्रेस पर, तो एड्रेस जो है वो आपका जो आप फिल करेंगे उसी पे फर्स्ट पेज पे दिया है, नहीं तो एनवलप पे जो टू और फ्रॉम लिखा हुआ है उसको अपने एड्रेस को टू के थ्रू भेजेंगे और टू द असिस्टेंट डायरेक्टर, है ना, ऐसे करना है। उसका मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर एक एनवलप पे ही लिखा हुआ एड्रेस आपको दिखा देती हूँ किस तरह से आपको भेजना है। और ऊपर एक लाइन में लिखना है कि preference letter for the post of PRT और उसके बाद अपना रोल नंबर भी उसमें लिखना होगा, ठीक है। ये तो बात हुई ये एक बात। दूसरा, उसके साथ अटैच क्या होना है, उसके साथ अटैच होना है आपका आईडी प्रूफ। वो आपका आधार कार्ड हो सकता है, वो आपका वोटर आईडी हो सकता है, वो आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है। और जो आप एड्रेस अपने लेटर में अपनी जब डिटेल्स डालते हैं उसमें फिल करेंगे, वही एड्रेस आपका आईडी में भी होना चाहिए, यानी कि दोनों ही एड्रेस आपके सेम होने चाहिए। जो आईडी आप अटैच कर रहे हो वो, और जो आप एड्रेस अपने लेटर में फिल कर रहे हो वो। दूसरी बात हुई ये। तीसरी बात है प्रेफरेंस की। प्रेफरेंस का मतलब है S M C, S D M C, N D M C और ई डी एम सी। तो आप अपना एरिया देखें, जो धोलो धौलाकुआ साइड के हैं, साउथ साइड के हैं, वो एस डी एम सी भरे। जो नॉर्थ साइड के हैं, जिसमें आपका रोहिणी, बवाना, कराला, कंझावला, ये सब आते हैं, वो नॉर्थ भरे, नरेला। उसके बाद जो अलीपुर वगैरह साइड से हैं वो ई डी एम सी भरे, ठीक है, जिसमें आपका अलीपुर है, शाहदरा है, ये सब आपके ईस्ट दिल्ली में आते हैं।
तो प्रेफरेंस तीनों ही डालने हैं, आपको छोड़ना नहीं है एक भी, तीनों ही कॉलम आपको फिल करने हैं। प्रेफरेंस का मतलब होता है आप प्राथमिकता प्राथमिकता पहले किसको देते हो, पहले किसमें होना चाहिए। अगर उसमें वैकेंसी नहीं है तब आपको सेकंड प्रेफरेंस कौन सी दी जाएगी, कौन से एरिया आपको दिया जाएगा। अगर दोनों फिल हो गए हैं उसके बाद थर्ड आपको मिलने की उम्मीद है। ठीक है, वैसे कोशिश यही रहती है कि फर्स्ट प्रेफरेंस जो आपने दी है वही आपको अलॉट किया जाए। मोबाइल नंबर आपका वही होना चाहिए जो रजिस्ट्रेशन आईडी में आपने अटैच है आपका और एक एक्टिव नंबर है। ठीक है, और ईमेल आईडी भी आपका वही होना चाहिए जो एक्टिव है। तो ये थी कुछ मुख्य बातें। उम्मीद करती हूँ कि ये सब आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होंगी। थैंक, एक बार वो लेटर का आपको दिखा देती हूँ मैं। ये आप देख सकते हैं। पहले आपको लिखना है preference of corporation for the post of primary teacher, then अपना roll number to the assistant director of education teacher recruitment cell, ये एड्रेस लिखना है जो कि आपको उसके फर्स्ट पेज पर भी मिल जाएगा जो कि पोस्ट होके आपके पास आया है, और जो आपने अप्लाई किया है उसके ऊपर भी वो चीज़ मिलेगी। और नीचे फिर अगर नीचे स्पेस है तो नीचे फ्रॉम करके कर सकते हो, नहीं तो फिर बैक साइड में फ्रॉम करके अपना एड्रेस आप वहाँ पर लिखेंगे। ये जो एड्रेस है ऊपर टू द असिस्टेंट डायरेक्टर, ठीक है, ये सीधा आ जाएगा टू करके, और उसके बाद आपका फ्रॉम में अपना एड्रेस लिखेंगे। एक और बात जो मोस्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट छूट गई थी हमारी, full signature of applicant with date, तो आपको अपने साइन के साथ डेट भी ज़रूर डालनी है। और यहाँ पर लिखना है कि आप कौन से आईडी प्रूफ को एनक्लोज कर रहे हैं, इसके साथ भेज रहे हैं। वो आपका आधार कार्ड हो सकता है, वो आपका ड्राइविंग लाइसेंस या कुछ भी आईडी प्रूफ हो सकता है जिसमें आपका एड्रेस होगा। और जो प्रेजेंट एड्रेस आप लिखेंगे वो आपको वही एड्रेस होगा जो कि आपके आईडी में लिखा होगा, जिसको आप अपने इस लेटर के साथ अटैच कर रहे हैं। और बात करें एक पेज भेजना है या दोनों ही, तो वो आपकी मर्जी है, दोनों भेजना चाहो तो दोनों, नहीं तो अगर फर्स्ट तो आपकी वैसे इंस्ट्रक्शंस के लिए होता है, उसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है वापस भेजने की। अगर आपका मन करता है कि नहीं भेजना चाहिए तो आप भेज सकते हैं। तीन पेज हो जाएंगे फिर आपके, इंस्ट्रक्शन, दूसरा फॉर्म और थर्ड आईडी। आईडी को सेल्फ अटैच करना चाहो तो कर सकते हैं, वरना कोई ख़ास नीड नहीं है। इस पर कोई अलग से नहीं लिखा हुआ है कि आईडी को आपको अटैच करना है। ठीक है, बस ये लिखा हुआ है एड्रेस सपोर्टेड बाय आईडी, आगे कहीं भी नहीं लिखा कि आईडी सेल्फ अटेस्टेड या गस्टेड ऑफिसर से अटेस्टेड होनी चाहिए। तो ये थी एक इन्फॉर्मेशन, आई होप आपके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर ले। और हाँ, एक बात उन कैंडिडेट्स की जिनके अभी तक Preference letter नहीं पहुँचे हैं, उनके कल या परसों में पहुँच जाएंगे और उनकी डेट भी आगे की मिलेगी। यानी कि जिनकी अब इस स्लॉट में 17 है, आगे की डेट में उनकी 19, 20, 21 तक हो सकती है। Thank you so much.